गुज़ बिल्ला हमिने शेतानी रजीम, बिसमिल्ले रह्मानी रहीम, अस्सलाम अलेपूं गाईस, कैसे हो, दुआ करती हूँ कि हम सब जहां भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, अल्ला है की रहमत और बरकतों से माला माल रहें, तो मेरे प्यारे प्यारे वीवर्स, अंडे का आमलेट, हाँ गाईस, आज बिना हम अंडे का आमलेट बनाएंगे, लेकिन खाने में इतनी श्वादिस, इतनी टेश्टी है, कि जो हम अंडे से आमलेट बनाते हैं उससे कई गुना ज्यादा टेश्टी है, बलकि समझ ही नहीं पाएगा, खादेवाला कोई की इस चानल को सब्सक्राइब करने जिए क्योंकि हमारे चानल पर आपको इसी तरी की से वीडियो डेली को देखने को मिलती है ओफी फिरी में तो इसके लिए हमें पहले सुरू में तो बड़ा बरतन लेना है तो देख सकते हैं हमने बड़ा कटूरा ले लिया है कोई भी बरतन ले स उसके बाद में एक चमस देख सकते हैं हमने काली मिर्च ली है आप हरी मिर्च काटकर या उटकर भी डाल सकते हैं शाथ के अनुसार हमने नमक लिया है और उसके बाद में हमने इसमें प्याज और धरिधनी की भी जरूरत है तो उसको भी हमने बारिक-बारिक कट कर लिया है उसके बाद में हम इसमें पानी डालेंगे और पानी डालकर इसको अच्छे से हमें गोल लेना है इसमें गुठुलियान लंस बिल्कुल ना रहें गाईज एकदम अच्छे से बढ़िया से हमें इसको गोलना है और ना ही हमें इसको ज़्यादा पतला करना है ना ही इसको हमें ज़्यादा मोटा रखना है हमें इसको एकदम मेडियम घोल लेना है गाइस उसके बाद में घोलने के बाद हम इसमें अपना धनिया और हरा धनिया और प्याज है इसको भी हम इसमें डाल देंगे और डाल कर थोड़ा सा पानी और डालते हैं और इसको बढहियां से एकदम खोल लेते हैं तो इसमें हमें बहुत ही secret चीज की जरूरत है जो हमारा आमलेट जो है एकदम जिस तरीके से हम genuine आमलेट बनाते हैं उसी तरीके से बनने वाला है तो इसके लिए हमने देख सकते हैं जो है खाने वाला सोड़ा लिया है खाने वाला सोड़ा बेकिन सोड़ा जो भी हो गाईस आप डाल सकते हैं लेकिन खाने वाले सोड़े से इसका टेश्ट इसका स्वाद एकदम अलग हो जाएगा गाईस तो इसके लिए देख सकते हैं हमने खाने वाला सोड़ा डाल कर एकदम बढ़ियां से फेट लिया है गोल लिया है देख सकते ही इसकी कैंसिटी हमने कैसी रखी है ना ही जादा पतला रखा है ना ही जादा हमने मोडा रखा है एकदम मेडियम रखा है इसको बढ़ियां से एक गाईज देख सकते हैं एकदम अच्छे से हमें इसको गोलना है उसके बाद में हमने फराई पेन लिया है गैस के उपर हमने फराई पेन चड़ा दिया है उसके बाद इसमें हम तेल डालेंगे और तेल डालकर पूरे पेन में हमें अच्छे से हिला देना है उसके बाद में हम जो आमलेट का गोल हमने बनाया है बिल्कुल गाईज कोई कही नहीं पाएगा कि इसको आमलेट से नहीं बनाया हुआ है खाने में इतनी श्वादिस लगती है कि अगर आप बच्चों को भी देंगे खाने के लिए तो बच्ची इतने पसंद से इतने लाट प्यार से इतने चार से खाएंगे ना कि आपको कहनी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी एक तो गाईस बहुत ही बढ़ियां से बहुत ही श्वादिस और टेश्टी से हमने इसको बना कर तयार किया है अगर आप मिर्ची डालेंगे तो छोटे बच्ची जो है वो नहीं खा पाएंगे लिकिन अगर आप काले मिर्ची डालते हैं जिस तरीकी से हमने डाला है तो छो जालिदार एकदम बबल वाला देख सकते हैं वो इसे ही बना है जैसे जैनवन होता है तो देख सकते हैं सारे आमलेट को हमने बना कर तयार कर लिया है गाईस कोई नहीं लख पाएगा कि यह जैनवन आमलेट नहीं है जिसको हमने अंडे से नहीं बनाया है तो प्लीज गाईस अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हमारे चानल पर आपको इसी तरीकी से वीडियो देखने को मिलेगी देख सकती ही कितना जालिदार हमारा आमलेट बनकर तयार हुआ है बहुत ही बेतरीन और बहुत ही टेश्टी गाईस एकदम यकीन माने जब इसको हमने बनाया तो कोई लखी नहीं पाया कि इसको हमने आमलेश से नहीं बनाया है और इतना मुलाइम इतना सौट गाईस कि एकदम खाने में इतना स्वाद है कि कोई कहीं नहीं पाता है कि ये आमल रखिए और हमें भी दौाओं में याद रखिए और इसी तरीकी से रेस्पी जो एदाईज बनाते रहिए अपने घर वालों को अपने बच्चों को खिलाते रहिए चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में अस्सलाम अलेकुम